नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रामेश्वर उरांव का विरोध करेंगे झारखंड के शिक्षक। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष विजेंद्र चौबे ने कहा है कि सरकारी स्कूलों के प्रति वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के गैर जिम्मेदाराना और एक पक्षीय बयान के विरोध में प्रदेश के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षक 14 सितंबर को राज्यव्यापी काला बिल्ला लगाकर विरोध करेंगे। उन्होंने कहा कि वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव का यह बयान शर्मनाक है। उन्हें तुरंत मंत्री पद से बर्खास्त किया जाए, क्योंकि अपने ही तंत्र के बारे में बोलना कितना उचित है। उन्होंने कहा कि मंत्री को यह पता नहीं कि राज्य के सरकारी शिक्षक इस कोरोना काल में पीडीएस दुकान से लेकर अस्पताल, bus stand, quarantine centre, railway station, हवाई अड्डा, दवा दुकान, चेक नाका, ऑक्सीजन सेंटर, ऑनलाइन प्रशिक्षण, राशन कार्ड के लिए नए आवेदनों की जांच, कोविड जांच के लिए शिविरों व सड़क पर पुलिस के साथ मजिस्ट्रेट की भी भूमिका में रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार आज पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा के साथ राज्य के पश्चिमी जिलों में भी भारी बारिश की संभावना है। वहीं चक्रवात के कारण सोमवार को राज्य में कहीं-कहीं मध्य से भारी बारिश हो सकती है। राज्य के मौसम में बदलाव 14 सितंबर के बाद से देखने को मिलेगा। इसके बाद बारिश में थोड़ी कमी आ सकती है। वर्तमान में मानसून के टर्फ लाइन का विस्तार पूर्वी राजस्थान से लेकर बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के चक्रवाती क्षेत्र तक है। पहली से आठवीं कक्षा की ऑफलाइन पढ़ाई जल्द होगी शुरू, मंत्री। झारखंड राज्य गठन के बाद पहली बार प्राइवेट स्कूल के शिक्षकों के लिए सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। राज्य में शिक्षकों के लिए आयोजित सबसे बड़े सम्मान समारोह में झारखंड के विभिन्न हिस्सों से आए लगभग 700 से अधिक शिक्षकों को सम्मानित किया गया। बता दें, शिक्षक सम्मान समारोह को संबोधित करते हुए राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने यह घोषणा की है कि प्रदेश में अब जल्द ही पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक के स्कूल भी खुल जाएंगे। एक दूसरे का हाथ पकड़कर संगठन को मजबूत करे कांग्रेस अध्यक्ष। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने अग्रणी मोर्चा संगठन के अध्यक्ष एवं विभागों के चेयरमैन की बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि पार्टी की सभी अनुषंगी इकाइयों को आपस में मिलकर काम करना चाहिए और एक दूसरे का हाथ पकड़कर संगठन को मजबूती प्रदान करनी चाहिए। बता दें, वे अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार अग्रणी मोर्चा और विभिन्न विभागों के प्रमुखों के साथ बैठक कर रहे थे। जाति आधारित जनगणना पर पीएम से मुलाकात को आजसू तैयार। जाति आधारित जनगणना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने के लिए दिल्ली जाने वाली सर्वदलीय कमेटी में प्रदेश भाजपा के नेताओं की भागीदारी की संभावना नहीं है। हालांकि भाजपा की सहयोगी आजसू पार्टी ने इसके लिए हामी भरी है, जबकि भाजपा असमंजस में है।
बता दें, भाजपा के वरीय नेताओं ने सर्वदलीय कमेटी में भागीदारी को लेकर चुप्पी साध रखी है। एक वरिष्ठ नेता के नाम नहीं प्रकाशित करने की शर्त पर बताया कि अभी तक इस मामले में संगठन के अंदर विचार विमर्श नहीं हुआ है। स्कूलों और संस्थानों के सौ गज तक नहीं होगी तंबाकू की बिक्री। राज्य के सरकारी स्कूलों और शैक्षणिक संस्थानों के सौ गज के दायरे में किसी प्रकार के सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू या इससे संबंधित सामान की बिक्री नहीं होगी। सभी संस्थानों को दो अक्टूबर तक तंबाकू को न की प्रतिज्ञा लेनी होगी। इसके लिए सभी जिला के उपायुक्तों को नियमित छापेमारी करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा global youth tobacco survey report में पिछले माह झारखंड के पाँच फीसदी बच्चों के तंबाकू के सेवन करने की बात है। वे किसी न किसी रूप में तंबाकू का सेवन करते हैं। पंद्रह सितंबर को नीति आयोग के साथ केंद्र और राज्यों के मसलों पर होगी अहम बैठक। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में 15 सितंबर को केंद्र और राज्य सरकार के बीच डीवीसी केंद्रीय उपक्रमों पर हजारों करोड़ रुपए का बकाया जैसे अहम फैसलों पर नीति आयोग के सदस्यों के साथ रांची में महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है। जानकारी के अनुसार राज्य सरकार की ओर से नीति आयोग की टीम के साथ उन सभी विषयों पर चर्चा की रूपरेखा बनाई जा रही है जो राज्य की तरक्की और लोगों की सुविधा के लिए जरूरी है। कांग्रेस विधायक ऑक्सीजन प्लांट निर्माण में सत्तर लाख की धांधली का लगाया आरोप। झारखंड के जामताड़ा में सदर अस्पताल समेत तीन जगहों पर ऑक्सीजन प्लांट का निर्माण जारी है। बता दें, कोरोना की तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए प्लांट लगाया जा रहा है। इस बीच इस पर सियासत तेज हो गई है। कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने आरोप लगाया है कि ऑक्सीजन प्लांट लगाने में सत्तर लाख रुपए का गड़बड़ झाला हुआ है। प्लांट के लिए तीस लाख रुपए खर्च किया जाना था। इसकी निविदा टाटा फाउंडेशन नामक कंपनी को दे दी गई है। झारखंड के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में नियुक्ति पर जल्द निर्णय लेगी सरकार। झारखंड सरकार ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में लंबित नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी करने के लिए इसकी समीक्षा कर रही है। इसके तहत कार्मिक विभाग द्वारा इंटरमीडिएट स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा के अलावा हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति पर निर्णय लिया जाना है। बता दें, इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2017 से संबंधित राज्य के सभी जिला स्तरीय व राज्य स्तरीय पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी की अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन लंबित है। झारखंड में ग्यारह नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम से दो, धनबाद से एक, रामगढ़ से एक, पश्चिमी सिंहभूम से दो, देवघर से दो, खूंटी से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सत्ताईस है। भारत में इकतीस हज़ार तीन सौ बहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख इकहत्तर हज़ार छत्तीस है।
झारखंड में आरजेडी 10 लाख नए सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव झारखंड में आरजेडी को मजबूत करने के उद्देश्य से दो दिवसीय दौरे पर 18 सितंबर को रांची आ रहे हैं। बता दें, रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में पार्टी नेता व कार्यकर्ता तेजस्वी यादव का जोरदार स्वागत करेगी। वहीं उन्नीस सितंबर को राजधानी रांची में पार्टी की ओर से आयोजित कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। इस दौरान पार्टी में 10 लाख नए सदस्य बनाने का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है। रांची के 30 ट्रैफिक पोस्ट बनेंगे स्मार्ट बूथ। झारखंड की राजधानी रांची में करीब 102 जगहों पर ट्रैफिक पोस्ट हैं, जहां ट्रैफिक पुलिस की तैनाती है। इसमें अधिकतर ट्रैफिक बूथ अस्थायी है। इसी के तहत फिलहाल 30 ट्रैफिक पोस्ट को स्मार्ट बूथ में तब्दील किया जाएगा। इससे संबंधित प्रस्ताव पुलिस विभाग मुख्यालय को भेज दिया गया है। बता दें, बेंगलुरु की तर्ज पर स्मार्ट ट्रैफिक बूथ बनाए जाने का प्रस्ताव लाया गया है। इन स्मार्ट बूथों में तैनात ट्रैफिक कर्मियों की सुविधाओं का ख्याल रखा जाएगा। इसके तहत बूथ में सोलर पैनल से लेकर जूते चमकाने की मशीन तक होगी। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने चतरा के प्रिंसिपल सत्येंद्र को किया सम्मानित। भारत के पूर्व राष्ट्रपति और देश के प्रमुख शिक्षाविद सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन के जन्म दिवस 5 सितंबर यानी शिक्षक दिवस के मौके पर झारखंड की हेमंत सरकार की ओर से सूबे के करीब 300 शिक्षकों को सम्मानित किया गया। इसमें चतरा जिले के हंटरगंज प्रखंड के करीब 12 शिक्षकों को सरकार के इस सम्मान में नवाजा गया। सम्मान पाने वाले में हंटरगंज स्थित रॉयल एकेडमी के प्रिंसिपल सत्येंद्र कुमार सिंह प्रमुख हैं। उन्हें झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के हाथों यह सम्मान प्रदान किया गया। बाबूलाल मरांडी के राजनीतिक सलाहकार सुनील तिवारी गिरफ्तार। झारखंड के पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के राजनीतिक सलाहकार सुनील तिवारी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। बता दें, रांची पुलिस ने उत्तर प्रदेश के इटावा से उन्हें गिरफ्तार किया है। पुलिस ट्रांजिट रिमांड पर देर रात तक रांची लाने की तैयारी कर रही है। वे दुष्कर्म के मामले में फरार चल रहे थे। इनके खिलाफ 16 अगस्त को रांची के अरगोड़ा थाना में दुष्कर्म, छेड़छाड़ और एसटी एससी एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। ठेला खोमचे वालों के लिए ग्लव्स और मास्क जरूरी। राजधानी के ठेला व खोमचा पर खाद्य सामग्री बेचने वाले दुकानदारों को अब ग्लव्स और मास्क पहनना होगा। बता दें, बिना मास्क व ग्लव्स के ग्राहकों को खाद्य सामग्री देने वाले दुकानदारों पर नगर निगम 100 से 500 रुपये तक का जुर्माना लगाएगा। नगर आयुक्त मुकेश कुमार के आदेश पर नगर निगम की इन्फोर्समेंट टीम ने इसे लेकर व्यापक अभियान चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, सिटी मैनेजर ने बताया कि सभी दुकानदारों को दो डस्टबिन भी रखना अनिवार्य होगा। ऐसा नहीं करने पर दुकानदारों से पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला जाएगा।
झारखंड में पन्ना रत्न का भंडार हो रहा सर्वे। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला अनुमंडल से 70 किलोमीटर दूर गोंडाबाडा प्रखंड के बिहड़ में बारुनमुठी, ठुरकुगोड़ा और बारीकिया गांव से सटे पहाड़ों में बेशकीमती खनिज संपदा पन्ना रत्न का भंडार है। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश पर भूतत्व एवं खान विभाग के मुख्य निरीक्षक ज्योति शंकर सतपतिया के नेतृत्व में सात सदस्यीय टीम पन्ना रत्न भंडार का सर्वे कर रही है। झारखंड राज्य दिव्यांगजन विकास निधि से दिव्यांग पा सकेंगे एक लाख तक का अनुदान। झारखंड सरकार ने दिव्यांगों के लिए राज्य दिव्यांगजन विकास निधि की शुरुआत की है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य दिव्यांगजनों को लाभ देना है। बता दें, इस योजना के तहत दिव्यांगों को पचास हजार से एक लाख रुपए तक का अनुदान सरकार द्वारा दिया जाएगा। चतरा में एनटीपीसी की पहली यूनिट से मार्च में शुरू होगा विद्युत उत्पादन। चतरा के टंडवा में स्थित एनटीपीसी की उत्तरी कर्णपुरा मेगा विद्युत ताप परियोजना की पहली यूनिट से वर्ष 2022 के मार्च से बिजली उत्पादन शुरू हो जाएगा। वैसे अधिकारियों ने इसे चालू करने के लिए जनवरी से मार्च तक का लक्ष्य तय कर रखा है। यह संकेत रविवार को टंडवा पहुंची उच्च स्तरीय टीम ने दिया है। रेडियो खांची नब्बे दशमलव चार एफ को मिला दसवां स्पॉन्सर प्रोजेक्ट। सफलता की नई कहानी को गढ़ते हुए रेडियो खांची नब्बे दशमलव चार एफ को एक नया स्पॉन्सर प्रोजेक्ट प्राप्त हुआ है। बता दें, यह 13 सितंबर 2021 से 25 दिसंबर तक चलेगा। यह प्रोजेक्ट प्रतिष्ठित बिल मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन नई दिल्ली तथा स्मार्ट नई दिल्ली से प्राप्त हुआ है। इसका उद्देश्य कोविड टीकाकरण अभियान से जुड़ी बातों को सामुदायिक रेडियो की मदद से लोगों तक पहुंचाना है। भाजपा का सेवा और समर्पण अभियान 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर भाजपा 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक सेवा और समर्पण अभियान चलाएगी। भाजपा प्रदेश कार्यालय में शनिवार को प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में हुई बैठक में अभियान को लेकर पदाधिकारियों की भूमिका तय की गई। बता दें, सेवा व समर्पण अभियान के तहत बूथ से लेकर जिलों तक पर्यावरण संरक्षण, स्वास्थ्य सेवा अभियान और गरीबों व वंचित तबके की सेवा जैसे कार्यक्रम चलाए जाएंगे। झारखंड में जेएसएमडीसी करेगा बालू घाटों की नीलामी। झारखंड सरकार ने एक बार फिर झारखंड राज्य खनिज विकास निगम के माध्यम से ही राज्य में बालू घाटों की नीलामी का निर्णय लिया है। बता दें, कुछ दिनों पूर्व तत्कालीन खान सचिव ने इसे बदलकर दूसरी एजेंसी के माध्यम से खनन कार्य कराए जाने से संबंधित प्रस्ताव दिया था, जिसे सरकार ने ठुकरा दिया है। उनका प्रस्ताव मान लिया जाता तो पूरे झारखंड में सिर्फ प्राइवेट पार्टियां ही बालू खनन का कार्य करती। बता दें, अब नई व्यवस्था में जेएसएमडीसी के पास ही इसकी जिम्मेदारी होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.